हेलो, 2024 का Prelims का रिजल्ट आ चुका है, कट ऑफ पर डिबेट चल रहा है। कुछ लोग ये भी क्लेम कर रहे हैं कि 85 के कट ऑफ पे क्लियर करने पे भी उनका Prelims क्लियर हो गया है। कुछ लोग 92, 94 के बाद भी ये कह रहे हैं कि उनका Prelims क्लियर नहीं हुआ है। ये डिबेट चलता रहेगा, ये हर साल का एक्सरसाइज है, सब लोग करते हैं। हम लोग इस चीज़ पे फोकस करेंगे कि कैसे ओवर द इयर्स यूपीएससी ट्रांसफॉर्म हुआ है in asking the questions in various topics. तो हम लोग ये एंडेवर एक वीक के लिए शुरू किए हैं और एक वीक में हम लोग हर दिन कोई ना कोई एक टॉपिक को चूज करेंगे और उसमें देखेंगे कैसे यूपीएससी अपने क्वेश्चन पूछने के तरीके में इवोल्यूशन लाई है, इवॉल्व की है और अब 2024 ऑनवर्ड्स किस तरह से क्वेश्चन को पढ़ना चाहिए। ये हम लोग इसलिए कर रहे हैं क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एनालाइज करना it is duty of every aspirant. तो आप लोगों को भी करना चाहिए और देखना चाहिए कि कैसे ये चीज़ इवॉल्व होगी इन फ्यूचर टर्म्स की 25, uh, 2025 और 2026 में क्वेश्चंस कैसे देंगे होंगे। तो, तो हम लोग देखेंगे कि 2018 में कुछ क्वेश्चंस आए थे और 2024 में एक फाइव सिक्स इयर्स का गैप है। तो सिक्स इयर्स में, फाइव इयर्स में कैसे ये क्वेश्चंस इवॉल्व हुए हैं इन Environment, आज हम लोग ये देखेंगे और देखेंगे कि 24 के पर्सपेक्टिव में हम लोगों को रीओरिएंट करना है अपना थॉट प्रोसेस कि हम लोगों को कैसे कंटेंट पढ़ना है अगले एक साल तक जो Prelims में पूछा जा सकता है। सो, ये है एक क्वेश्चन 2018 का जिसमें है कुछ टर्मिनोलॉजीज मेंशन। तो आज से पांच साल पहले यूपीएससी जब Environment पूछती थी और UPSC used to emphasize a hell lot in terms of कि मेरे को Environment के बहुत सारे क्वेश्चन पूछने हैं और बहुत ज्यादा टेक्निकल क्वेश्चन होता था। कैसे होता था देखते हैं। तो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट है कि they would ask something like critical wildlife habitat. Critical wildlife habitat ये एक टर्मिनोलॉजी होगा। तो यूपीएससी Environment में ये करती थी कि they would simply state a term और स्टेटमेंट, वो स्टेटमेंट के साथ कुछ ना कुछ एडिशनल स्टेटमेंट होता था। यू हैव टू नो ये स्टेटमेंट करेक्ट है या फॉल्स है। तो ये एक टर्मिनोलॉजी हो गया उनके पूछने के लिए। उसके बाद दे वुड आस्क, उस 2018 में ट्राइबल राइट्स अवॉइड कर, अवार्ड करने का एक प्रोसेस चालू हुआ था, वो ट्राइबल मिनिस्ट्री करता था जो फॉरेस्ट राइट एक्ट के बेसिस पे था। तो ट्राइबल मिनिस्ट्री ये एक्ट को इसका ड्यूटी दिया गया है टू रिकॉग्नाइज द प्रीवियस राइट्स जो कम्युनिटी फॉरेस्ट कम्युनिटीज को हैं। तो यहाँ पे एक स्टेटमेंट दिया था कि Ministry of Environment and Forest and Climate Change officially decides the declares the habitat rights of primitive and vulnerable tribal groups. तो ये उनका डेरिवेशन Environment का उस जमाने में आज से पाँच साल पहले इस तरह से होता था कि अगर कोई चीज न्यूज में है तो वो they would create a environmental news out of it. तो इसमें कि अगर इस स्टेटमेंट को देखें तो इसमें एक ऑर्गेनाइजेशन का नाम है जो है एक मिनिस्ट्री का नाम, फिर एक राइट्स इशू है किसी एक ट्राइबल कम्युनिटी के बारे में। तो ये बिल्कुल करंट अफेयर्स का था, बट इसको क्योंकि ये Environment बायस था इसमें, इसलिए इसको Environment करंट अफेयर्स में हम लोग रखते थे। उसके बाद यहाँ पे एक पर्टिकुलर कम्युनिटी का नाम आ गया। तो करंट अफेयर्स में ये देखना होता था कि क्या ये कम्युनिटी हमें पता है या नहीं पता, और उसके करस्पॉन्डिंग जो स्टेटमेंट है वो सही है कि नहीं सही है। तो ये मोस्टली आपको यहाँ पे तीन चीजें पता होनी चाहिए। पहला जो लॉ है, जो फॉरेस्ट राइट एक्ट है, एफ आर ई इसको हम लोग कहते हैं। फिर एक तो ये बेसिक हो गया कि ट्राइबल मिनिस्ट्री इसको इशू करती है, तो ये स्टेटमेंट गलत हो गया। उसके बाद एक टाइप के बारे में आपको पूछ लिया, उसके बाद एक टर्मिनोलॉजी के बारे में you have to have a brief idea. तो ये क्वेश्चन एलिमिनेशन से कभी सॉल्व होता था या आपको बेसिक नॉलेज के बाद से भी सॉल्व हो जाएगा। हम लोग एक दो क्वेश्चन और देखेंगे और देखेंगे 24 में ये कैसे इवॉल्व होता है। ये 2018 का एक और क्वेश्चन है जो ये शो करता है कि यूपीएससी किसी जमाने में आज से पांच साल पहले it used to ask about summits, convention and protocols. ये Environment एक इशू, ग्लोबल इशू है और उसमें बहुत सारे कंट्रीज कलेक्टिवली इन्वॉल्व होते हैं। तो हमेशा सबमिट करते हैं किसी न किसी स्पेसिफिक एनवायरमेंटल इशू पे जो अभी कंसर्न में है या अभी बहुत ग्रेव थ्रेट है उससे। तो समिट होता है तो समिट का डेट और द पर्पस ऑफ इट, ये सबको पता होना चाहिए था उस ज़माने में भी और अभी भी आपको पता होना चाहिए। कम से कम बेसिक जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है वो तो पता होना ही चाहिए। तो इस क्वेश्चन में उन लोगों ने एक सिंपल पेज नाम से एक एक्रोनिम क्रिएट कर दिया ऑफ समथिंग और उसके बाद पूछा कि ये कौन से समिट में से आया है। तो हम लोग इसमें से ये चीज़ पढ़ते थे कि आपको ये सारी चीज़ें पढ़नी होती है। ये 2018 और prior to prior to like 2022 यही पैटर्न रहता था। अब 18 से 22 तक का पेपर उठाएंगे तो आपको यही पैटर्न ही मिलेगा कि आपको ये सब चीज़ें पढ़े, अच्छे से पढ़े होना चाहिए, कंठस्थ होना चाहिए, या आपको एकदम मेमोराइज है कि आपको स्टेटमेंट दिखे और you can able to answer कि इसमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। और एक ये तीसरा, पहले जो दो ऑप्शन थे ये इंफॉर्मेटिव ऑप्शन है क्वेश्चन से कि if you have the information, these questions are mostly information based. अगर आपके पास इंफॉर्मेशन है you are bound to get it right. दूसरा क्वेश्चन भी इंफॉर्मेशन बेस्ड है कि ये चीज कहाँ आई थी या कहाँ से बात उठी है। समिट और कन्वेंशन के भी इंफॉर्मेशन आपके पास रहेगा तो you will get it right.
अब जो तीसरा क्वेश्चन है ये इंटरेस्टिंग है बिकॉज इसमें ग्राउंड वाटर के मैकेनिक्स के बारे में पूछा है और हम लोग जो ग्राउंड वाटर का परकुलेशन है या कोई भी मिनरल रिसोर्स का एक्सट्रैक्शन है उससे हम लोग अपना ही वाटर साइकिल को डिस्टॉर्ट कर रहे हैं या जो रिसोर्सेज है नेचुरल रिसोर्स उसको हम लोग हार्म कर रहे हैं। तो यहाँ पे एक थिंकिंग या एक एनालिटिकल क्वेश्चन यूपीएससी पुटअप करती है जिससे वो ये टेस्ट करना चाहती है कि आप कितने लेवल तक सोच सकते हैं। कभी-कभी आप डीप सोचेंगे तो गलती हो जाएगी, बट आप कभी-कभी कम सोचेंगे तो भी गलती हो जाएगी, तो नोबडी नोज। तो एक लेवल पर हम देखते हैं कि यूपीएससी आज से पाँच साल पहले कुछ इंफॉर्मेटिव क्वेश्चन पूछती थी और कुछ मैकेनिकल क्वेश्चन पूछती थी, जिसमें आपको ये पता होना चाहिए कि हाउ थिंग्स वर्क या इन्वायरमेंटल साइकिल कैसे होता है या वाटर साइकिल कैसे होता है या न्यूट्रिशन, न्यूट्रिएंट साइकिल कैसे होता है। तो यहाँ पे सिंपल है कि सैंड माइनिंग से क्या-क्या कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं, मोस्टली ये वाटर से रिलेटेड ही है। तो इसमें हम लोग ये देखेंगे कि ये कैसे काम करता है और इवेंचुअली वो क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। तो 18 से 22 तक मोर और लेस क्वेश्चंस ऐसे ही आते थे, but the trend has evolved, UPSC has evolved in its way of asking environmental question. अब हम लोग देखते हैं 2024 में क्या होता है। 2024 में अगर आप ये देखेंगे, अगर इस स्टेटमेंट को या इस चीज को उठाएँ तो मोस्टली इन्वायरमेंटल रेगुल, अ, कोई ऐसा इंटरनेशनल इवेंट जिसमें कोई इंस्टीट्यूशन या तो शुरू हुआ था या तो कोई इनिशिएटिव शुरू हुआ था, they would ask from that. तो एक सिंपल टर्म है वो उन लोगों ने पूछ लिया। अगर हम लोग सेम प्रिंसिपल 2024 में लगाए तो देखते हैं कि यहाँ पे एक टर्मिनोलॉजी है डिस्ट्रीब्यूटेड एनर्जी रिसोर्सेज। इस टर्मिनोलॉजी पे उन लोगों ने क्वेश्चन पूछ पुटअप कर दिया और बता दिया कि इनमें से कौन सा है। तो इससे हमें ये पता चलता है कि पहले इन्वायरमेंटल लॉज और रेगुलेशन और कन्वेंशन पे ज्यादा फोकस था, अब ऐसे टर्म्स पे ज्यादा फोकस करने वाले यूपीएससी जो हम लोगों को अब आने वाले सालों में बार-बार देखने को मिलेंगे। They would state some random statement जिसके बारे में आपको थोड़ा बहुत पता हो, शायद नहीं पता हो, बट आप उससे उसको उसका रीजन समझ पाएंगे या रैशनल समझ पाएंगे व्हाट इट इंटेल्स या व्हाट इसका क्या मीनिंग है। तो यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटेड एनर्जी रिसोर्सेज है। तो यहाँ पे यूपीएससी ये जानना चाह रही है कि जितने भी traditional power generating energy generating resources है वो मोस्टली एक ही जगह कॉन्सेंट्रेटेड रहते थे, जैसे बड़े हाइड्रो पावर प्लांट, बड़े थर्मल पावर प्लांट या बड़े न्यूक्लियर पावर प्लांट। इनके साथ मजेदार चीज़ ये है कि यहाँ पे एनर्जी क्रिएट होता है और डिस्ट्रीब्यूट होता है, बट यहाँ पे कुछ ऐसे होंगे जहाँ पे एनर्जी छोटे यूनिट्स में क्रिएट होंगे और वो वहाँ पे पहुंच जाएंगे।
तो हम लोगों ने देखा कि पहले भी टर्मिनोलॉजी पूछे जा रहे थे, बट अब ऐसे टर्मिनोलॉजी पूछे जाएंगे जो कि पॉल्यूशन रिडक्शन या फिर क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड है, ना कि इंस्टीट्यूशन या किसी इनिशिएटिव से रिलेटेड है। तो हमें जब भी हम लोग कोई Environment का न्यूज़ पढ़ेंगे आज से एक साल तक, आप लोग भी ये टास्क करना, कोई भी आप Environment के न्यूज़ पढ़ें तो ऐसे टर्म्स पर ध्यान देना जो कि पूछा उसमें स्टेटेड है। जैसे कि लास्ट ईयर या उससे पहले ग्रीन वॉशिंग आया था, अभी डिस्ट्रीब्यूटेड एनर्जी रिसोर्सेज आया, तो इट स्टेट की यूपीएससी आपका अवेयरनेस चेक कर रही है कि आप कौन से टर्म पे ध्यान दे रहे हैं या करंट ट्रेंड में कौन सा टर्म किस टॉपिक से, और Environment हमेशा एक रिकरिंग टॉपिक है न्यूज़पेपर में, तो कौन सा टर्म पब्लिक डिस्कशन डिबेट में कंटिन्यूअसली आ रहा है, तो आप उस पर फोकस करें और उससे जानें कि ये कौन सा, आपको हमेशा याद नहीं रहेगा कौन इसमें है, बट अगर आपको इसका मीनिंग पता है तो you will be able to solve या पिक द, uh, चॉइस जो आप सही आंसर तक पहुंच पाएंगे। और एक और क्वेश्चन है, UPSC has started this asking random stuff जिसका कोई स्टैटिक बुक में या कहीं exactly you can't point out कि ये क्वेश्चन यहाँ से उठाया गया, ये यहाँ से पढ़ने से you will be able to solve it. तो है कि दे हैव आस्क कि इसमें से कौन से पॉइजनस स्पीशीज है। लिटरली ये क्वेश्चन ऐसे ही पुटअप किए जाते हैं to create panic in the examination hall for everyone. You have to think कि there are three species mentioned. आप हद से हद ये समझ, समझ सकते हैं या मान सकते हैं कि हो सकता है कि फ्रॉग आर यूजुअली हम लोग फ्रॉग्स नहीं खाते हैं, यूजुअली बहुत सारे एथनिसिटी है जहाँ पे फ्रॉग्स भी खाया जाता है, तो जहाँ फ्रॉग्स नहीं खाया जाता है यूजुअली तो फ्रॉग हो सकता है पॉइजनस स्पीसीज हो, बट उससे भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगा बिकॉज ऑप्शंस बहुत ही वाइड दिए गए। तो जब हम लोग इस क्वेश्चन पेपर का एनालिसिस करेंगे यू विल फाइंड कि ये क्वेश्चन Environment के पार्ट में आएगा, but it is very difficult to solve. It has like very few words, तो आपको एलिमिनेट करने का चांस ही खत्म हो जाता है बिकॉज बहुत लिमिटेड इन्फॉर्मेशन है, या तो आपको आंसर आता है या तो नहीं आता। You there are lot many fish का स्पीसीज जो हम लोगों को नहीं पता हो सकता पॉइजनस हो, नो बडी नोज। तो ऐसे क्वेश्चन को या तो आपको तुक्के से मारना है तो आप मार सकते हैं, but you should avoid because calculated guess करना is way more easier and rational than taking a, uh, direct तुक्का। तो इसमें मेन इशू, मेन इशू है कि रैंडम स्टफ पूछा गया है, फीचर आपको सब पता नहीं होता है, आप थोड़ा बहुत लॉजिक लगा सकते हैं, बट वहां पे बात आके रुक जाती है कि you can, you can't eliminate everything और आप आंसर तक नहीं पहुंच पाते। तो हम लोग ये देखते हैं कि 2018 के बियॉन्ड जो स्टैटिक तरीका है पूछने का इट हैज़ इवॉल्व, और वो लोग अब क्लाइमेट चेंज पे और एनर्जी रिसोर्स पे या रिन्यूएबल एनर्जी पे फोकस करेंगे और जो मॉडर्न एनर्जी जनरेटिंग रिसोर्सेज है या टेक्नोलॉजीज है उस पर यूपीएससी का फोकस रहेगा इन अपकमिंग ईयर्स। तो हम लोग ये कह सकते हैं कि जो ट्रेडिशनल टॉपिक्स थे समिट्स और ये सब कन्वेंशन प्रोटोकॉल्स, उनका वैल्यू गिरेगा और ऐसे टॉपिक्स का जिसका एप्लीकेशन होगा आने वाले इंडिया में, जो हम लोग अभी प्रॉब्लम फेस करें, वो सारे टॉपिक्स हाईलाइट होंगे और वो सब क्वेश्चंस या वो सब रेफरेंस ज़्यादा पूछे जाएंगे। तो इस तरह से हम लोग का आज का लेक्चर खत्म होता है, evolution of environment questions since 2018। Next day हम लोग किसी और टॉपिक को डिस्कस करेंगे।